Hello everyone, Shivshakti channel में आप सबका स्वागत है। ये जो वीडियो रहेगी वो current energy, divine masculine and divine feminine की रहेगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं ग्यारह ग्यारह का पोर्टल चल रहा है और उसका इफ़ेक्ट भी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा ट्रिगर्स, बहुत ही ज़्यादा एक शेक वाली एनर्जी, बहुत ही ज़्यादा इम्बैलेंस वाली एनर्जी एकदम से सरफेस हुई है यहाँ पर, ठीक है। फियर सबसे ज़्यादा दिख रहा है डीएफ के अंदर, ठीक है। डीएफ का फियर या आपकी कोई ओल्ड एनर्जी जो पहले आप कैरी किया करते थे कार्मिक पार्टनर के साथ या आपकी फैमिली के साथ, वो सारी एनर्जीज़ यहाँ पर सरफेस हो रही हैं बहुत तेज़ी से, ठीक है। मैंने आपको पहले ही बताया था ग्यारह ग्यारह पोर्टल हो या कोई भी पोर्टल्स हो, ठीक है, उसमें निगेटिविटी पॉजिटिविटी दोनों ही रिलीज़ होती हैं। सबसे पहले निगेटिविटी ही रिलीज़ होती है, तब जाकर आपको उसका पॉजिटिव रिजल्ट आ, कुछ दिन बाद मिलता है, ठीक है। तो पॉजिटिविटी को आप तब तक आ, फील नहीं करेंगे, अबेंडेंस, हैप्पीनेस, मनी, ये सब चीज़ें अट्रैक्ट आप तब तक नहीं कर पाएंगे जब तक आपके अंदर की सारी गंदगी नहीं निकलेगी। और ये ग्यारह ग्यारह पोर्टल आप लोग जानते हैं कितना मेजर चेंज लेकर आता है, बहुत ही बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आता है ट्विन फ्लेम की लाइफ में। तो डीएम की जो एनर्जी है वो बहुत ही ज़्यादा ईगोइस्टिक की एनर्जी आ रही है, मिसिंग की एनर्जी नहीं आ रही है और ना ही सेक्सुअल एनर्जी है, ना ही लविंग एनर्जी इस टाइम में मुझे पिक हो रही है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा ईगोइस्टिक की एनर्जी में है, एंगर की एनर्जी में है, मतलब सब कुछ गलत हो रहा है, एरिया उनके हर हर एरिया उनका डिस्टर्ब है, पर नहीं, ईगो बिल्कुल भी झुकने का नाम नहीं ले रहा है, चाहे कितना भी ख़राब हो जाए उनकी लाइफ में, ठीक है। तो हो सकता है बहुत सी डिवाइन फेमिनाइन को अपने डीएम से ही ट्रिगर मिला हो, कल के दिन ही मिला हो, या आज, या आप आने वाले टाइम में देखेंगे कि डीएम ने आपको ट्रिगर कर दिया है, या ग्यारह ग्यारह के पोर्टल से पहले ही आपको ट्रिगर मिल गया हो अपने डीएम की तरफ से, ठीक है। वो ऐसा भी आपको दिखा सकते हैं कि वो जिस थर्ड पार्टी में है, ठीक है, चाहे गर्लफ्रेंड हो या वाइफ हो, उनके साथ वो बहुत खुश हैं, बहुत हैप्पी हैं, ऐसी पिक लगाकर, ऐसा स्टेटस डालकर, ऐसी डीपी लगाकर आपको ट्रिगर दे सकते हैं। यहाँ पर ही आप बहुत जल्दी ट्रिगर हो सकते हो, ठीक है। और आप ऐसा फील कर सकते हो, फियर की एनर्जी से डील कर सकते हो। यहाँ पर आप स्ट्रक की एनर्जी में जा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा घबरा सकते हो, एक डर वाली एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है डीएफ की तरफ, ठीक है। क्योंकि डीएफ के जो भी ओल्ड एनर्जीज़ हैं या जो भी आपकी सोल में वुंड्स थे वो यहाँ पर सरफेस हो रहे हैं और इनको सरफेस पे लाने में जो काम कर रहे हैं वो आपके डीएम कर रहे हैं, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली, ठीक है। आपको लग रहा है कि वो हमें बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहे हैं, अवॉइड कर रहे हैं या कुछ भी ऐसा वैसा करके आपको ट्रिगर दे रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपकी सोल के सारे वुंड सरफेस पे लाने के लिए की, किया जा रहा है, ठीक है।
तो ऐसा अगर आपके साथ हो रहा है तो ये आपके डीएम की भी निगेटिविटी को शो कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा निगेटिविटी से डील कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा अपसेट हैं, सैड हैं, क्राइंग की एनर्जी में हैं और कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है अपनी लाइफ में उन्हें, ठीक है। सब कुछ तितर बितर है। और ये ग्यारह ग्यारह का पोर्टल जो है बहुत से डीएम की लाइफ में ऐसा बवाल आ सकता है जो उन्होंने सोचा भी ना हो। एक बार वो फिर से dark night of the soul को फेस कर सकते हैं, यहाँ पर उनको सोल शॉक मिल सकता है बहुत बुरी तरीके से ये। और उन डीएम को ज़्यादा ट्रिगर मिल सकता है अपनी डीएफ की तरफ से जो बहुत ही ज़्यादा बैलेंस हैं, हैप्पी हैं, हारमोनी को आ, अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर रही हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही ज़्यादा हाई वाइब्रेशन वाली डिवाइन फेमिनाइन होंगी जो ऐसा कर रही हैं। और जो हाई वाइब्रेशन में नहीं भी हैं उनके डीएम भी कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा dark night of the soul को फेस करेंगे, क्योंकि उनकी भी निगेटिविटी, उनकी भी पर्जिंग चल रही है। आपको हार्ट चक्रा की सबसे ज़्यादा पर्जिंग लग रही है, ठीक है। आपको सोलर प्लेक्सस चक्रा की बहुत ज़्यादा पर्जिंग लग रही है जो कि ईगो डेथ को शो कर रहा है, क्योंकि ईगो से डीएम बहुत ज़्यादा डील कर रहे हैं। और ये एनर्जी बीच बीच में काफ़ी बार मैं बता चुकी हूँ, ठीक है। उनकी लाइफ में सब ख़राब हो रहा है, फैमिली में सब कुछ गलत चल रहा है, अच्छा नहीं चल रहा है, थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, बट ये दिखा रहे हैं कि मैं, मेरी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, बिल्कुल स्मूथ चल रही है। और किसी को नहीं दिखा रहे हैं, वो स्पेशली डीएफ को ही दिखा रहे हैं क्योंकि उन्हें ट्रिगर देना है आपको। अगर आप ट्रिगर हो गए हो तो ये साइन है कि आप अभी इम्बैलेंस हो, आपके अंदर कुछ ना कुछ अभी इम्बैलेंस है, उसको आपको बैलेंस करने की ज़रूरत है। बट अगर आप इम्बैलेंस नहीं हो रहे हो, बैलेंस हो, ठीक है, और डीएम आपको ट्रिगर करना चाह रहे हैं, आप ट्रिगर नहीं हो रहे हो, अपने थॉट्स से ट्रिगर नहीं हो रहे हो, कुछ पुरानी बातें आपको ट्रिगर नहीं कर रही हैं, ठीक है, पास्ट की बातें कुछ भी हो सकती हैं आपकी लाइफ में, वो चीज़ें आपको यहाँ ट्रिगर नहीं कर रही हैं, देन आप समझ जाओ कि आप बैलेंस हो। बट यहाँ पर अभी बहुत ही ज़्यादा मुझे एनर्जी जो है आपकी, जो निगेटिविटी है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सरफेस हो रही है, इम्बैलेंस दिख रही हैं, डीएफ बहुत ज़्यादा लो में दिख रही हैं, लो वाइब्रेशन में डीएफ डीएफ दिख रही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रही हैं, बहुत ही ज़्यादा अकेलापन महसूस हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा टेंशन, कन्फ्यूज़न, ओवर थिंकिंग चल रही है एकदम से माइंड में, बहुत सारे थॉट अपने आप आना स्टार्ट हो गए हैं। देन ये समझ जाइए ये कहीं ना कहीं आपकी सोल के, आपके माइंड में जो पुरानी यादें थीं या पुराने ट्रॉमा थे वो यहाँ बहुत बुरी तरीके से सरफेस हो रहे हैं, ठीक है। तो ट्रिगर की बात की जाए, ये एक आपके डीएम भी हैं, यहाँ पर डीएम भी दे सकते हैं, आपकी फैमिली भी दे सकती है ट्रिगर, और कोई भी ट्रिगर ना तो ना मिल ना दे तो कहीं ना कहीं डिवाइन आपको आ, ऐसी चीज़ें फिर से ला सकते हैं आपको चेक करने के लिए कि आप पहले से स्ट्रांग हुए हैं या नहीं हुए हैं, आपके अंदर वो पावर आई है या नहीं आई है जो आपके अंदर होनी चाहिए, या आप अभी भी निगेटिविटी से, फियर से, लो से डील कर रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर बहुत ज़्यादा दिख रही हैं क्योंकि निगेटिविटी यहाँ ग्यारह ग्यारह पोर्टल के बाद जो पिक हुई है, निगेटिविटी एनर्जी बहुत ज़्यादा पिक हो रही है, निगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा पिक हो रही है, ठीक है। यहाँ डीएम जो है एक तरीके से रन कर रहे हैं या डीएफ को बहुत ज़्यादा इग्नोर कर रहे हैं। यहाँ पे रीयूनियन जैसा अभी कुछ नहीं दिख रहा है, जैसा ऐसा लग रहा है सब कुछ तितर बितर हो गया है, सब ख़त्म हो गया है, फिर से सेपरेशन आ गया है। तो ये सारी क्लेंजिंग के साइन हैं, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा पर्जिंग के साइन हैं, बहुत ही ज़्यादा ऐसे इशू हैं जो आप समझ नहीं पा रहे हैं या हील नहीं कर पा रहे हैं, उसको कहीं ना कहीं गाइड किया जा रहा है। उसके लिए आपको आ, बिल्कुल अवेयरनेस में रहना है कि आखिर ये क्यों हो रहा है, ठीक है। तो इस टाइम की एनर्जी थोड़ा सा इम्बैलेंस है, ठीक है। ग्यारह ग्यारह पोर्टल ने बहुत ज़्यादा उथल पुथल मचाई है, तो यहाँ डरना नहीं है बिल्कुल भी, जो भी हो रहा है अच्छे के लिए हो रहा है। कुछ टाइम बाद आप देखोगे कि यही सारी चीज़ें एकदम से बैलेंस हो रही हैं, ठीक है। डीएम भी आपको बहुत ही ज़्यादा लो में नज़र आएंगे यहाँ पर, यहाँ पर बिल्कुल भी बैलेंस में नज़र नहीं आएंगे, या थर्ड पार्टी के साथ हैं तो वहाँ पे चीज़ें बिल्कुल भी बैलेंस नहीं होंगी और ज़्यादा चीज़ें वहाँ ख़राब होंगी। जितना ईगो लाएंगे वो, जिस एरिया में ईगो दिखाएंगे वो चीज़ें वहाँ पर बिल्कुल डिस्ट्रॉय होती हुई नज़र आएंगी या बहुत बुरी तरीके से वहाँ से उनको सोल शॉक मिलेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर ट्रैप फील कर सकते हैं, अपने आप को एक जाल ऐसा लगेगा आपको किसी ने फिर से बांध दिया है, आप स्टक फील करोगे माइंड से, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आपके माइंड में क्वेश्चंस आने स्टार्ट हो जाएंगे अचानक से, ऐसी एनर्जी आपको लग सकती है यहाँ पर, ठीक है। ऐसा लगेगा आपके डीएम आपको छोड़ के चले गए हैं, वो कभी लौट कर नहीं आएंगे। तो यहाँ ऐसे थॉट आपको माइंड में नहीं लाना है, वो कहीं नहीं जाने वाले हैं। आपको ये ट्रिगर इसीलिए दिया जा रहा है कि आप खुद को बैलेंस कर सको और अपनी जर्नी में आगे बढ़ सको, ठीक है। तो यहाँ पर डीएम को हेल्थ इशू हो सकते हैं, उनको फाइनेंशियल लॉसेस हो सकते हैं, या वो आपको कांटेक्ट भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। कुछ डीएम कांटेक्ट करके मिलना भी चाहेंगे, अपनी लाइफ के बारे में आपको कुछ बता भी सकते हैं, कुछ साइन भी दे सकते हैं, ठीक है। बट जो डीएम बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हैं, बहुत ज़्यादा ईगो दिखा रहे हैं, वहाँ डीएम को बहुत बड़ा आ, एक कहना चाहिए डिवाइन की तरफ से कुछ ऐसा उनको ट्रिगर दिया जाएगा कि जैसे आपको बहुत ही ऊंचाई से नीचे फेंक दिया गया हो।
ठीक है, तो ऐसा उनके साथ हो सकता है। और यहाँ जो डीएफ ने अपने ऊपर इनर वर्क किया है या बहुत अच्छे से इनर वर्क करने के बाद भी ट्रिगर हुई हैं, तो यहाँ आपको डरना नहीं है। कुछ ना कुछ आपके अंदर गंदगी रह गई है, बहुत ज़्यादा आपका सबकॉन्शियस माइंड में जो भी निगेटिविटी है, जो पास्ट ट्रॉमा है, वो यहाँ पर सब सरफेस पर आकर रिलीज़ होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पर घबराएं ना, इनर वर्क करते रहें। और आज की जो एनर्जी थी थोड़ा सा इम्बैलेंस थी, तो एनर्जी का कोई भरोसा नहीं है, आज ऐसी है कल बहुत पॉजिटिव भी हो सकती है, दो चार दिन बाद आप देखेंगे बहुत एनर्जी बैलेंस हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी खुद पर इनर वर्क करने की ज़रूरत है, खुद पर फोकस करने की ज़रूरत है। अगर डीएम आपको ब्लॉक करके जा रहे हैं, आपसे बात करना पसंद नहीं कर रहे हैं, आपसे डिस्टेंस चाह रहे हैं, स्पेस चाह रहे हैं, तो बिल्कुल आप उन्हें स्पेस दीजिए, बिल्कुल भी उनको चेज़ मत कीजिए, बिल्कुल उनसे बात मत कीजिए, ठीक है। क्योंकि लाइफ देखिए हमेशा स्मूथ नहीं रहती है, सब कुछ हमेशा बैलेंस नहीं रहता है। रिलेशनशिप में थोड़ा स्पेस होना भी चाहिए, दोनों को एक दूसरे को टाइम भी देना चाहिए, ताकि आप एक दूसरे, आप खुद में कनेक्ट हो चुको, एक दूसरे से अलग होके, ठीक है, खुद के अंदर झाँक कर देख सको। तो आप उनसे जब अलग होंगी तो वो खुद से कनेक्ट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप खुद पर वर्क करें, खुद पर फोकस करें, खुद पर ध्यान दें। तो ये थी आज की एनर्जी। नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।